सदन में हंगामा आखिर क्यों हुआ इतने सांसदों का निलंबन हुआ है इसके स्तारीक में कितने सांसद निलंबन हुआ है नई संसद का नियम कहता क्या है आज में पहली बार हुआ है कितने सांसद सदन से निलंबन कर दिये गई हो या विपक्ष की मांग गलत थी या एक उप राश्पती का मिमिक्री करना उनकी तरह आक्टिंग करना सही है उनका मखौल उड़ाना सही है देख रहा है कि आपने उपराश्पति का किस तरह से अपमाल किया है 2024 नजदीक नहीं है नई संसद के अंदर और नई संसद के बाहर 19 दिसंबर को क्या हुआ ये किसी से छिपा नहीं है लेकिन जो भी हुआ वो शर्म सार कर देने वाला था संसद की सुरक्षा में 13 दिसंबर को चूख हुई जिसको लेकर विपक्षी संसदों ने जम कर वरोट किया तक्तियां लेकर ये सभी लोग सधन के अंदर पहुँच गए जम कर हंगामा करने लगे और जो वहाँ पर उस वक्त पिठा सीन थे उन तक पहुँचने की कोशिश करते रहे विरोध तो किया गया लेकिन नियम के तहट में हुई समिधान के तहट में हुई जिसके बाद 14 तारीख से लेकर 19 तारीख तक करीब 141 संसद दोनों सदनों से निलंबित कर दिये गए जिसके बाद विपक्षी संसदों का पारा और ज्यादा हाई हो गया और ये सभी संसद संसद परिसर में जाकर बैठ करें और हंगामा करने लगे लेकिन ये सब यहां नहीं रुका हट तो तब हो जाती है जब इनहीं में से एक टीमसी संसद कल्यान बनरजी पीठा सीन और उपराश्पती जगदीब धनकर की मिमिक्री करते हैं और बाकि संसद उनका उत्सहा वर्दन करते नजर आते हैं तालिया बजाती हुए नजर आते हैं इतना ही नहीं राहुल गांधी सामने से स्पूरे वाक्य का विजियो बना रही होती है क्या कोई संसद देश के उपराश्पती का इस तरह से अपमान कर सकता है क्या ये एक संसद को शोभा देता है जिसको लाखों लोगों ने संसद के अंदर चुन कर भीजा हो ये कैसा विरोध है जिसमें न सदन की मरियादा का खयाल है और ना ही उपराश्पति पद की गरीमा का इसार्स है देखा जाए तो आज बीजेपी की जो महिला सांसद है जो महिला कार करता है वो लगातार विरोध कर रही है उनका कहना है कि उप्राश्पती का अपमान बरदाश नहीं किया जाएगा जो रविया विपक्ष अपना रहा है वो सरासर गलत है और इसका जवाब बहुत जल्द दिया जाएगा इस तरह की बाते सरकार के तरफ से की जा रही है आज भारत एक 9 में इसी मामले का विसलेशन करेंगे तो बने रही है हमारे साथ और वीटियो को अंद तक जरूर देखें सबसे पहले बात करते हैं कि सदन में हंगामा आखिर क्यों हुआ इसके पीछे वजह थी संसद की सुरक्षा में चूख 13 दिसंबर को जो संसद के अंदर स्मोक अटैक हुआ उसको लेकर विपक्षिछ सांसद गृह मंतरी अमिशाह के बयान की मांग कर रहे थे और पुर्जोल विरोध प्रदर्शन कर रहे थे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के बयान के बाद भी इन्हें अमिश्या का ही बयान चाहिए था और इसलिए ये विरोध का रही थे अब बात करते हैं कि आखिर कितने सांसदों का निलंबन हुआ है किसके तारीख में कितने सांसद निलंबित हुए तारीख 14 दिसंबर लोगसभा से 13 और राजसभा से 1 18 दिसंबर लोगसभा से 45 और राजसभा से 33 19 दिसंबर लोगसभा से 49 राजसभा से कुई नहीं कुल मिलाकर लोगसभा में 107 और राजसभा में 34 सांसद लंबित हुए यानि कि अब 149 सांसद ऐसे है जो सांसद के बाहर पहुँच गए है लेकिन इस पर भी विपक्षी दल ये कह रहे हैं कि जब तक एक भी सांसद विपक्ष का अंदर है हम इस मुद्दे को उठाते रहेंगे अब आखिर इन सांसदों का निलंबन किस आधात पर हुआ क्योंकि कहा जा रहा है कि इतिहास में पहली बात हुआ है कितने सांसद सदन से निलंबित कर दिये गए हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि संसद इतिहास में लोकसभा में सबसे बड़ा निलंबन 1989 ने हुआ था सांसद पूर्व प्रधान मंत्री इंदरा गांधि की हत्या पर ठपकर कमिशन की रिपोर्ट को संसद में रखे जाने पर हंगामा कर रहे थे इस तोरां अध्यक्ष ने 63 सांसदों को निलंबित कर दिया था निलंबे सदस्यों के साथ अन्य 4 सांसद भी सदन से बाहर चले गए थे तो ये कहना गलत होगा कितने बड़े पैमाने पर पहली बार सांसद निलंबित किये गए हो हाँ 141 सांसद सदन के बाहर है ये पहली बार हुआ है लेकिन एक साथ 63 सांसद 1989 में भी सदन से बाहर कर दिये गए थे तो चलिए आप जानते हैं नई संसद का नियम कहता क्या है जब आप सदन के अंदर जाते हैं तो नियम क्या कहता है सबसे करें बात करते हैं नियम 256 की अगर सभापती आवश्रक समझें तो वो सदस्य को निलंबित कर सकता है जो सभापीट के अधिकार की अपिक्षा करें या जो बार-बार और जान बूच कर राज्य सभा के कारे में बाधा डाल कर राज्य सभा के नियमों का दुरुपियों करें दूसरा पॉइंट ये है कि सभापती सदस्य को राज्य सभा की सेवा से ऐसी अवधी तक निलंबित कर सकता है जब तकी सत्र का अवसान नहीं होता या सत्र के कुछ दिनों तक भी ये लागू रह सकता है अब तीसरा नियम यानि कि तीसरा पॉइंट क्या कहता है निलंबन होते ही राजसभा या लोगसभा सदस्य को तुरत सदर से बाहर जाना होगा राजसभा में नियम दोसो पर्षपन के तहत निलंबन कैसे होता है इस पर भी प्रकाश डालना रौक्ष्णी डालना बहुत जादा जरूरी है अगर सभापती को लगता है कि किसी सदस्य को विभार घोर आविवस्था पूर है तो वो उसे राजसभा से चले जाने का दिरदेश सीधे तोर पर दे सकता है ये नियम के तहट निलंबन केवल उससे दिन के लिए लागू रहेगा उसमें उस सदस्य को सदन से बाहर रहना होगा अब सवाल ये उट्टा है कि क्या निलंबन वापस भी हो सकता है तो उसका जवाब है हाँ लेकिन ये भी राजसभा के सभापती के मर्जी पर ही होगा निलम्बि सदस्यों के माफी मांगने पर भी से वापस लिया जा सकता है वैसे सस्पेंशन के खलाफ प्रस्ताब भी सदन में लाया जा सकता है अगर ये पास हो गया तो निलम्बन खुद बखुद हत जाएगा तो ये तो बात हो गई राजस अभा की अब लोगसभा में निलम्बन किस आधार पर होता है और क्या नियम कहता है ये भी चाल लेते हैं लोगसभा में नियम 373 और 374 के जरिये स्पीकर को यदिकार हासिल होता है लोगसभा के नियम नंबर 373 के मतावे अगर लोगसभा स्पीकर को ऐसा लगता है कि कोई सांसद लगातार सदन की कारवाई बाधित करने की कोशिश कर रहा है तो उसे उस दिन के लिए सदन से बाहर का रास्ता दिखा सकता है या बाकी बचे पूरे सेशन के लिए भी सस्पेंट कर सकता है इसी नियम के तहट लोग सभा से कॉंग्रिस के चार सालसदो काने लंबन स्पीकर ओम बिल्डा ने किया है अब नियम 374 क्या कहता है अगर स्पीकर को लगता है कि कोई सदसे बार बार सदन की कारवाई में रुकावन डाल रहा है तो उसे बाकी बचे सेशन के लिए भी सस्पेंट कर सकते हैं अब राजजसभा की तरह इसमें भी ये सवाल उटता है क्या इसे चुनौती दी जा सकती है तूसका जवाब है नहीं इस निलंबन को अधालत में चुनौती नहीं दी जा सकती क्योंकि ये मामला संसत के अनुसाशन से सम्मंधित होता है और इन आयाले के कारिश्षित्र में नहीं आता संसदों के संस्पेशन के कुछ चर्चित मामले जिन पर एक पर नजर डालेते हैं जनवरी 2019 स्पीकर सुमित्रा महाजन ने टीडिपी और ए आई ए डीम के के कुल मिलाकर 45 संसदों को सस्पेशन किया था फरवरी 2014 सदन में तलांगरा को अलग राज्य का दर्जा देने या ना देने को लेकर बहत चल रही थी इसे बीच बवाल करने वाले 18 संसदों को स्पीकर मीरा कुमार ने सस्पेशन कर दिया था मार्श 1989 उस वक्त राजीव गांधी प्रधान मंद्री थे अनुसाशन हींता के मामले में 63 संसद निलमवित किये गए थे तो ये तो हो गया कि नियम कानून काईदा समिधान क्या कहता है आप सदन के अंदर अगर हैं तो सदन की एक मरियादा होती है और चाहे हो राजुसबा हो चाहे हो लोगसबा हो जो उस वक्त पिछासीन है उसके मर्यादा का खयाल गरीमा का खयाल आपको रखना ही पड़ेगा अगर आप इसका उलंगन करते हैं तो आप सजा के पात्र हैं सजा के तोर पर आपका निलंबन निश्चित है आपको निलंबित कर दिया जाएगा वो एक दिन के लिए भी हो सकता है कुछ घंटों के लिए भी हो सकता है या फिर पूरे सेशन यानि कि पूरे सत्र के दौरान के लिए भी हो सकता है और इस वक्त यानि कि 2023 में जो अभी सत्र चल रहा है इस वक्त कुछ सांसदों के साथ ऐसा ही हुआ है अब सवाल ही उठता है कि क्या अमित शह से जवाब मांगा गलत था जिसकी वज़ो से इनका संस्पेंशन हुआ तो इसका जवाब ये है कि सस्पेंशन इस वज़ो से नहीं हुआ कि वो जवाब मांग रहे थे suspension इस वज़े से हुआ है क्योंकि उनका तरीका गलत था लोगसभा हो, राजसभा हो, सदन के अंदर अगर आपको अपनी बात रखनी है आप अपनी बारी का इंतजार करें और आप अपनी बात को रखें ना कि आप कख्ती लेकर आएंगे, पन्ने उड़ाएंगे, जो पिठा सीन है उनके सिहासन तक यारसन तक पहुँचने की कोशिश करेंगे, वेल में जाने की कोशिश करेंगे ये नियम नहीं कहता, अगर आप ये नियमों को उलंगन करते हैं तो आप सजा के पात्र हैं, आपका निलंबन होना निश्वित है लेकिन एक बार फिर से इस सवाल को हम जाननी की कोशिश करें तो सवाल ये है कि क्या विपक्ष की मांग गलत थी, विपक्ष की मांग बिलकुल सही थी संसद में जो सुरक्षा में चूक हुई है, ये बहुत बड़ा मामला है और विपक्ष कुछ गलत नहीं कर रहा था मांग बिलकुल सही थी और एक बार फिर मैं कह रही हूँ कि तरीका गलत था, इरादा गलत नहीं था संसद की मर्यादा क्या है, सदन के अंदर किस तरह का वेवार करना है ये सभी संसद जानते हैं बहुत बहुत बहुतर तरीके से क्योंकि जब भी सदन के अंदर कोई सत्र चल रहा होता है तो आप नियम कानून को पढ़कर उस पर सिंगनेचर करकर अंदर ही जाते है क्या समिधान के विफरीथ है तो फिर ऐसा क्यों किया गया क्या ये सांसर जान बूच कर बाहर ही रहना चाते थे या फिर देश की जनता का ध्यान कई और करने की कोशिश कर रहे थे ये भी बड़ा सवाल है तो देश की जनता का ध्यान भटकाने के लिए क्या विफक्ष ने जान बूच कर ये नीती अपनाई है क्योंकि देखे जब सत्र चल रहा होता है कई बिलो पर चर्चा हो रही होती है तो क्या वो बिल पास ना हो पारित ना हो पाए इस वज़र से हंगामक किया गया ताकि पूरा विफक्ष बार बैठ जाए और समय जो है वो खराब हो देखे अगर सदन की कारवाई की हम बात करें तो सदन की कारवाई जनता के पैसे से चलती है और ये पैसे का दुरप्योग है अगर आप कारवाई चलने नहीं दे रही है तो जान बूच कर ऐसा विफक्ष के द्वारा किया गया ताकि देश की जनता का ध्यान इस तरव जाए कि ये लोगतंत की हत्या है और ताना शाही है अंदर आवाज को दबाने की कोशिश की जा रही है क्योंकि कुछ पत्रकार तो जी हाँ कुछ पत्रकार तो ऐसा ही दिखा रहे है कि विपक्ष की आवाज दबाई जा रही है लोगतंत का गला गोटा जा रहा है लोगतंत की हक्तिया की जा रही है हिटलर शाही है ताना शाही है संसत की सुरक्षा में चूग जो है वो बड़ा मुद्दा है हम मानते हैं बड़ा मुद्दा है आप इसे भी दिखाईए लेकिन जो विपक्ष कर रहा है अगर वो गलत है तो आप वो भी बताईए क्या एक उप राश्पती का मिमिकरी करना उनकी तरहा आक्टिंग करना सही है उनका मखौल उड़ाना सही है बहुत बड़ा सवाल है कुछ पत्रकार लेकिन ऐसे ही कर रहे है सांसद आकिर क्यों निकाले गए ये जवाब ये पत्रकार नहीं देंगे ये बिलकुल नहीं बताएंगे ये सिर्फ ये बताएंगे कि लोकतंत की हत्या है विपक्ष को बोलने नहीं दिया जा रहा है जनता की आवाज विपक्ष है जिसे दबाने की कोशिश की जा रही है ल उधारण ये है कि जब स्कूल में, क्लास में कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, जो जान बूच कर शैतानिया कर रही होते हैं, जान बूच कर पीछे बैठ कर, कुछ ना कुछ ऐसी हरकते करते हैं, कुछ ना कुछ ऐसा बोलते हैं, शोर मचाते हैं, गाना गाते हैं, या कुछ और क सजा दे हैं लेकिन स्टूरेंट्स के लिए वो सजा नहीं मजा होता है क्योंकि वो चाहते ही यही ते कि टीचर उन्हें बहार निकाल दे क्योंकि उन्हें पढ़ना ही नहीं था उन्हें टीचर की बास सुननी ही नहीं थी उन्हें टीचर का लेक्चर सुनना ही नहीं था कुछ जैसा ही ये सांसत कर रही है, फिलहाल देखा जाए, तो देश भर में इस पूरे मामले को लेकर हंगामा है, एक तो संसत में सुरक्षा में जो चूख हुई है, बड़ा मुद्दा है, बड़ा टॉपिक है, कुछ ऐसे पत्रकार हैं जो कह रहे हैं कि हाँ, बिल्कुल इस पर व देश में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, देश के जनता बहतर तरीके से जानती है, तो आप देश का महाल खराब करने की कोशिश ना करें, और साथी साथ अगर आपको वाकई जनता की आवाज उठानी है, तो उन बिलो को सुने, ताकि आपको पता चल पाए, उन बिल सकते हैं लेकिन तख्तिया लेकर या पद की गरीमा का भ्यान नहीं रखेंगे तो फिर देश देख रहा है कि आपने उपराश्पति का किस तरह से अपमाल किया है 2024 नजदीक नहीं है जिस तरह से प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने कल बोल दिया कि 2024 में ही जो विपक्ष है वो बाहर बैठेगा अगर इस तरह का रवया अपनाएगा और इंडिया अलाइंस कहीं ना कहीं हो सकता है कि तीन राज्यों में जो हार हुई है उसका गुसा नज़र आ रहा हो या फिर इंडिया अलाइंस में चौती बैटक में भी कुछ असमंजस सा नज़र आ रहा है वो सकता है इसकी बौकलाहा ठो और ये सब निकल रहा हो तो आप इस बात को समझने की कोशिश करें कि आपका तरीका सही होना चाहिए आपका मुद्दा बिल्कुल ठीक है लेकिन तरीका अगलत है तो तरीका सुधाने की कोशिश करें क्योंकि 2024 नज़र जनता सब देख रही है और कहीं न कहीं कहा जा सकता है कि देश में इस वक्त जो तस्वीर निकल कर सामने आ रही है वो दो तस्वीर है अब जनता देख रही है कि उसे किसे चुना है तो अगर आप चाहते हैं कि INDIA गड़बंदन को जनता चुने तो आपको जनता की आवाज को सही तरीके से सदन के अंदर रखना होगा क्योंकि आप होँ अला करेंगे घरीमा का ध्यान नहीं रखेंगे संसत की मरियादा का ध्यान नहीं रखेंगे तो फिर आप बाहर बैठेंगे और बाहर बैठेंगे तो जनता की आवाज नहीं पहुँच पाईग robots.9 में आज को ले इतना ही मैं आपके साथ का जोर नराए नमस्ता